अगर आपने अपना मोबाइल नंबर अब तक आधार कार्ट से लिंक नहीं किया है तो जल्द करवा लें क्योंकि फरवरी में ऐसे मोबाइल नंबर बंद कर दिये जाएंगे जो आधार कार्ट से लिंक नहीं होंगे खबर है कि आधार से लिंक ना होने वाले नमबर को फरवरी तक बंद किया जाएगा एरटेल वोड़ा फून समेथ अन्य मुबाइल कमपनियों ने अपने करहकों को फून करना शुरू भी कर दिया है UIDAI ने मुबाइल नमबर को आधार से लिंक करने की आखरी तारीक 6 फरवरी तई की है इससे पहले आपको अपना मुबाइल नमबर आधार कार्ट से लिंक करना ज़रूरी है पहली बार mobile number आधार से लिंक करवा रहे हैं तो इसकी offline फ्रक्रिया है लेकिन अगर आपका number आधार detail में शामिल है तो आसानी से online ही mobile number और आधार को लिंक किया जा सकता है अगर आप पहली बार अपना mobile number आधार कार्ट के साथ register कर रहे हैं तो ये काम आपको नजदी की आधार Enrollment Center जाकर करना होगा सेंटर में जाने से पहले UIDAI की वेबसाइट से अपडेट, करेक्शन फॉर्म डाउनलोड कर लें इसमें सभी जानकारी भरें इस फॉर्म के साथ आपको एक पहचान पत्र भी साथ लेकर जाना है आप पैन कार, बोटर आईडी कार या फिर ड्राइविंग लाइसेंस समेट अन्य आईडी प्रूफ डॉक्यूमेंट्स को लेकर आधार सेंटर में जा सकते हैं आधार सेंटर में आपका बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन किया जाएगा जिसके सरिये आपकी अप्लिकेशन के सत्यता परखी जाएगी इस प्रोसेस के पूरी होने के बाद आपको एक कन्फरमेशन स्लिप दी जाएगी ये प्रक्रिया पूरी होने के बाद जादा से जादा दस दिनों के फीतर नई जानकारी आपके आधार डीटेल में नजर आने लगेगी आप इस प्रोसेस का स्टेटस आउनलाइन यू आई डियाई के वेबसाइट पर भी चेक कर सकते हैं अगर आपका एक नमबर पहले से ही रजिस्टर है तो आप अपने नए नमबर को यू आई डियाई के पोर्टल पर जाकर खुद ही अपडेट कर सकते हैं ब्यूर रिपोर्ट एप्यान